हेलो एपर बेलकंड प्रियंक्या वाजपय ब्लॉग तो ऐन मेरा टास्क है यह चाम पर यह सकते सारे गरमकपड़े मुझे पैक करने हैं तो मैं आज गरमकपड़े रखने जा रही हूं इसलिए गरमकपड़े आज बैग में पैक करके रख दूँगी पर आचुका है कैंटीन का सामन मैं एक महीने का सामन मंगा लेती हूं तो यह आज लेके आये हैं मुझे इससे सेट करना है मैंने सचालों को दिखा देती हूं तो यहां मैगी यह तोफ्य कि पैकेट है नमकीन है और इस परेक्स है जो हम लोग घ्रेकरश्ट में रहते हैं साब तो यह सारा सामान लेके आए हैं अब मैं इसको अपनी जगह सेट कर देती हूं यह भी एक काम रहता है ना कि जैसे आए सामान तो टाइम से सेट कर दो तो यह लगता है चलो एक काम हो गया बाकि यह भी ऐसे पैक रखना तो है सामान इसको अपनी जगह पर तो मैं फटा-फट करते रहांगे लग और मुझे यह सारे कप्डे वास करने हैं बहुत ज्यादा कपड़े हैं है कि इदर चल लेगे मसीन इसको डब देती हूं और मुझे यह चादर भी चेंज करनी है इसको भी दुलना तो इसको भी चेंज करके दूसरी बिचा देती हूं फटा-फट से तो यहां मैंने मसीन से कपड़े निकाल लिए ते मैं नीचे ही बालकनी में कपड़े पानी में निकाल लेती हूं और यहीं से डायर करके उपर छट पे डाल देती हूं उपर बातरूम में नहीं ले जाती हूं बातरूम में उपर तो यहां से फटा फट मैं यहीं मसीन लगी ह कपड़े निकाल लेती हूं और यही पर डायर भी हो जाते हैं तो यहां से मैं फटा फटा कपड़े निकाल के डायर करके अभी छट के लिए जाओं भी डालने के लिए तो मैं चट पर कपड़े लेके पहुंच चुकी हूं और कपड़े भी बहुत थे डायर कर लिए थे तो जल्दी सूप भी जाएंगे हवा भी बहुत ते चल लेती बहुत अच्छी दूब निकली थी और यह आप लोग देख सकते दिवार पर कंबल पढ़ा है हम लोग ने उस दिन चुटी थी तो दोनों लोग मिलकर दो दिन पहले धुल लिया था तो यह सूप चुका है इसको पैक करना है रख देंगे अब इतनी सर्दी नहीं हो रही है कि इतना भारी कंबल ओड़ा जाए तो देख सकते बहुत तेज हवा चल लाई है जूप भी बहुत अच्छी निकलीती तो यहां पर कप्रे डालेंगे फटा फटा फट से कप्रे सूप भी जाएंगे आरे बस हुआ हुआ है झाल झाल